सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज की अपार कृपा है। सतगुरु माता जी की कृपा से हमने एशिया और अफ्रीका के वर्चुअल समागम का भी खूब आनंद लिया और सतगुरु माता जी ने हमें अपने विचारों द्वारा यही समझाया कि जो फूल होते हैं, फूल कांटों से भी दोस्ती निभा लेते हैं। इसी तरह फूल जहाँ भी होते हैं महक ही महक देते हैं, चाहे कोई उन्हें अपने हाथों में ले ले और चाहे हाथों में लेकर फूलों को मसल ले, तब भी वो महक ही महक देते हैं। इसी तरह एक, एक भगत का जीवन भी ऐसा ही होना चाहिए, सद्गुणों से युक्त होना चाहिए। वो अपने सद्कर्मों से, सद्गुणों से इस भक्ति की महक फैलाए और कहते हैं कि इसी तरह सेवा, सिमरन, सत्संग करते हुए फूलों की तरह ही महकता चला जाए, महकता रहे हर समय। ऐसा सतगुरु माता जी ने हमें समझाया है। जो भी सतगुरु माता जी के वचन आ रहे हैं, जो भी आदेश आ रहे हैं, हम इन आदेशों को अपने जीवन में ढाल पाएँ, यही सच्चे पातशाह के चरणों में अरदास है। हाँ संगत जी कहते हैं, मेरी हर अर्जी को तूने, मेरी हर अर्जी को तुमने मंजूर किया है, बिन मांगे ही तुमने भरपूर दिया है। इसी तरह जीवन खुशहाल बनाए रखना, लेती रहूँ तुम्हारा नाम, बस कृपा बनाए रखना। सतगुरु के चरणों में यही अरदास है। सच्चे पातशाह, आप जी ने सब कुछ दिया है, आप जी का शुक्रिया। हमारा जीवन आप जी ने खुशहाल बनाया है। इसी तरह आप जी अपनी कृपा हर एक जीव के ऊपर बनाकर रखना, सभी को इसी तरह सुखों से नवाजते रहना और इसी तरह सभी सेवा, सिमरन, सत्संग के में भक्ति की महक को फैलाते ही चले जाएं। इसी तरह आपके आदेश अनुसार सेवा, सिमरन, सत्संग करते चले जाएं। दासी आप जी के चरणों में विचार रखने जा रही है। साध संगत जी, ये विचारों द्वारा हमें यही समझाया है कि गुरु दर्शन दा फल है ਵੱਡਾ, ਮਨ ਨੂੰ ਪਾਕ ਬਣਾਉਂਦਾ ਏ, ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਧੂੜੀ ਪਾ ਕੇ ਮਨ ਮੈਲਾ ਧੁਲ ਜਾਂਦਾ ਏ। गुरु के दर्शन करके ये मन पाक पवित्र हो जाता है। लेकिन इसके लिए हमारे मन में गुरु के लिए जैसा भाव है, वैसे जैसी श्रद्धा है, वैसा ही हमें गुरु फल दे देते हैं। कहते हैं कि अगर हमारे दिल में गुरु के दर्शनों की चाह होती है तो ये कहीं दूर नहीं है, ये तो हमारे नज़दीक है, लेकिन हमने भाव बनाना है। ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है। अगर हमारे मन में सच्ची श्रद्धा है, सच्ची लगन है, सच्ची तड़फ है, तो सतगुरु हर समय हमारे पास है, हमारे नज़दीक है।
शह रग तो नज़दीक है, हाका मार के लेना की, ये तो हमारी श्वास नली के भी बिल्कुल नज़दीक है। ये हर एक बात को सुनता है, ये भाव देखता है, जैसा हमारा भाव होता है ये सतगुरु सच्चा पातशाह उस भाव को पूर्ण कर देता है। अगर हमारे मन में सतगुरु के दर्शनों की चाह है, लगन है, तड़प है, तो ये सतगुरु हमें दर्शन देने के लिए आ जाते हैं। ऐसे ही दासी आप जी के चरणों में चौथी पातशाही, पांचवी पातशाही श्री गुरु अर्जन देव जी महाराज की ये सच्ची घटना रखने जा रही है। कहते हैं एक बार श्री गुरु अर्जन देव जी महाराज गोविंदवाल से अमृतसर आ रहे थे। रास्ते में एक गांव आता है खानपुर, वहां पर गुरु जी को अपनी संगत के साथ पहुंचते पहुंचते रात हो जाती है। श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने कहा, अब रात हो गई है, हम सब इसी गांव में रुक जाते हैं। वे खानपुर नामक गांव में रुक जाते हैं और श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज के साथ भाई गुरदास जी, बाबा बुड्ढा सिंह जी और सैकड़ों के हिसाब से संगत होती है। खानपुर गांव में पहुंचते हुए रात भी हो गई थी और उन्हें भूख भी बहुत लगी हुई थी। तो श्री गुरु अर्जुन देव जी महाराज ने बाबा बूढ़ा सिंह जी से कहा, बाबा जाओ किसी सेवक का घर ढूंढ कर आओ, वहाँ पर रात गुजार लेंगे। जब बाबा बूढ़ा सिंह जी और संगत सेवक का घर ढूंढने के लिए उस गांव में चले गए तो वहाँ पर कोई सेवक का घर नहीं मिला, क्योंकि सभी पीरों फकीरों को ही मानते थे, कोई भी उस गांव में गुरु को मानने वाला नहीं था। तो बाबा बूढ़ा सिंह जी और संगत सभी वापस आ गए और उन्होंने श्री गुरु महाराज जी से कहा, महाराज जी यहाँ पर तो कोई भी गुरु को मानने वाला नहीं है, यहाँ पर किसी सेवक का घर नहीं है, सभी पीरों फकीरों मड़ी मसानों को मानने वाले लोग हैं। महाराज जी ने कहा, चलो ऐसा करते हैं, सभी मिलकर यहीं इसी पेड़ के नीचे बैठकर कीर्तन करते हैं। कीर्तन करते हुए इस परमात्मा का नाम जपते हुए हमारी रात जो है वो गुजर जाएगी। तो सभी ने कहा, ठीक है सच्चे पातशाह। सभी कीर्तन करने लग जाते हैं। तभी थोड़ी देर बाद एक सेवक मजदूरी करके अपने घर जा रहा होता है। वह गुरु का सेवक होता है और वह टोकरी भी हाथ में उसने ली होती है। वह जा रहा होता है। उसने कहा, यह उसके कानों में कीर्तन की आवाज़ पड़ती है। वह कहता है कि यह पेड़ के नीचे बैठकर कौन कीर्तन कर रहा है और यह कीर्तन सुना हुआ लगता है।
और इतनी भीड़ भी लगी हुई है, जाकर मैं देखूं तो सही। जब उसने देखा पेड़ के नीचे देखकर वो हैरान हो गया, कहने लगा ये तो मेरा गुरु है। उसने टोकरी एक तरफ फेंक दी और भागकर सतगुरु के चरण पकड़ लिए। कहने लगा, सेवक कहने लगा, सतगुरु जी मैं तो धन्य हो गया हूँ आपके दर्शन करके, आपके दर्शन करके मेरे धन्य भाग हो गए हैं, मैं धन्य हो गया हूँ। तो गुरु जी आगे से कहते हैं सेवक को, तुम यहाँ कैसे? वह सेवक कहता है, महाराज जी पास में ही मेरी झोपड़ी बनी हुई है और आप जी मेरी झोपड़ी के पास ही आए हुए हो और मुझे पता भी नहीं चला। अब आप चलो हमारे घर चलो। वो कहता है सेवक कि महाराज जी आप मेरे घर चलो, आप वहाँ पर मेरे झोपड़ी में चरण डालो। मैं तो हर रोज़ रास्ता देखता हूँ कि मेरा गुरु मेरे घर आ रहा है, मुझे ऐसा हर रोज़ दिखाई देता है। सच्चे पातशाह मेरा गुरु मेरे घर के पास बैठा है और मुझे पता भी नहीं चला, मैं ऐसे ही इधर उधर भटक रहा हूँ। वह मजदूर आदमी था, मजदूरी करता था, टोकरी ले रखी थी उसने हाथ में, टोकरी एक तरफ फेंक कर उसने गुरु जी के चरण पकड़ लिए और कहा, चलो महाराज इसी समय अपने इस सेवक के घर में चलो, झोपड़ी में मेरे चरण डालो। तो वह कह वो झोपड़ी में वो सेवक अकेला ही रहता था, उसका परिवार नहीं था, वो अकेला ही था। श्री गुरु महाराज जी ने कहा, चलो बेटा चलते हैं, क्योंकि ये जो सतगुरु होते हैं ये बड़े दयालु होते हैं, बड़े कृपालु होते हैं, ये भाव देखते हैं। अगर कोई सच्ची श्रद्धा से लगन से बुलाता है तो ये उसके पास चले जाते हैं। तो कहते हैं श्री गुरु महाराज जी कहते हैं कि चलो। जब श्री गुरु महाराज जी उसकी झोपड़ी में गए, झोपड़ी में चरण डाले, तो श्री गुरु महाराज जी ने चक्की में आटा खुद ही पीसा, गेहूं डालकर आटा पीसा, लंगर बनाया और सारी संगत को गुरु जी ने खुद ही लंगर खिलाया। सारी रात कीर्तन चलता रहा। वह सेवक बहुत रोया, कहने लगा, जिस दिन मेरे गुरु के दर्शन मुझे हो गए उस दिन मेरा सारा काम पूरा हो जाएगा। आज मुझे मेरे गुरु के दर्शन हो गए हैं, आज मेरा सारा काम पूरा हो गया है। मेरे मन में यही लगन थी कि मेरा गुरु मुझे मिल जाए, मेरे गुरु के दर्शन हो जाएं और मेरा गुरु मेरी झोपड़ी में चरण डाल दे। यह सेवक सारी रात रोता रहा और दर्शन भी करता रहा।
गुरु के दर्शन वेख वेख जीवां, गुरु दे चरण धोए धोए पीवां। महाराज जी ने महाराज जी ने ये कीर्तन भी करा, सारी रात कीर्तन भी हुआ और ये शब्द भी जो उस सेवक का था, उस सेवक ने ये शब्द भी बोला कि गुरु के दर्शन वेख वेख जीवां, गुरु दे चरण धोए धोए पीवां। दर्शन करते करते वह सेवक रात को ही गुरु के चरणों में गिर गया और कहता है, मेरी आखिरी इच्छा यही थी, गुरु जी मेरे घर आए, मुझे दर्शन दे, मेरी यह इच्छा अब पूरी हो गई है। अब मैं शरीर छोड़कर अपने निज धाम में जा रहा हूँ, अपने निज घर में जा रहा हूँ। सच्चे पातशाह मुझे अपने चरणों में स्थान दो। गुरु के चरणों में ही सेवक ने प्राण त्याग दिए। सुबह हुई, श्री गुरु महाराज जी ने उस सेवक का अंतिम संस्कार अपने हाथों से किया। अंतिम संस्कार करके उसका अंतिम संस्कार करके उसका जिक्र भी किया, गुरबाणी में भी जिक्र किया, गुरबाणी में दर्ज भी है। महाराज जी ने गुरबाणी में दर्ज किया, सुहावी छापड़ी, गुरु जी ने जिक्र किया, भली सुहावी छापड़ी जा मैं गुण गाए, भली सुहावी छापड़ी जा मैं गुण गाए। गुरबाणी में दर्ज किया कि एक छपरी में बैठा, मैं एक छपरी में जाकर बैठा, वहाँ पर इस निरंकार के गुण गाए और मुझे इतना प्यारा मेरा सेवादार महात्मा मुझे मिला। और साध संगत जी कहते हैं कि भाव होना चाहिए। जब हमारे मन में भाव होता है, सच्ची श्रद्धा और लगन होती है, विश्वास होता है, तो वो बात पूरी हो जाती है। कि भाव का भूखा होता है। sampuran hardev vani में सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, गुरु के दर्शन भगत जनों को आनंद से भर देते हैं। गुरु के दर्शन मन की सारी दुविधा को हर लेते हैं। गुरु के दर्शनों से भगत जनों को बहुत आनंद मिलता है और गुरु के दर्शनों से मन की सारी दुविधाएं दूर हो जाती हैं। जैसे उस सेवक की इच्छा पूरी हो गई, इसी तरह अगर हमारे मन में सच्ची श्रद्धा, सच्ची लगन है, तो हम भी जो सोचते हैं वो पूर्ण जरूर होगा। चाहे उस काम को पूरा होने में समय लग जाए, लेकिन ये सतगुरु अपने सेवक को, अपने गुरसिख को कभी भी निराश नहीं होने देता।
गुरु के दर्शन जन्म जन्म के सोए भाग जगाते हैं। गुरु के दर्शन आत्मा को हरि के संग मिलाते हैं। गुरु के दर्शन से मुक्ति के खुल जाते हैं द्वार सुनो। गुरु के दर्शन से भक्ति का मिल जाता है सार सुनो। गुरु के दर्शनों की कितनी महिमा गाई गई है कि गुरु के दर्शन करने से सोए हुए भाग जाग जाते हैं, तकदीरें बदल जाती हैं और गुरु के दर्शन से इस आत्मा को परमात्मा का संग मिलता है। गुरु के दर्शन करने से ही मुक्ति होती है और भक्ति का दरवाज़ा खुलता है। गुरु के दर्शन जो करते हैं धन धन वो हो जाते हैं, शंका संशय भ्रम भुलेखे मन में ना रह पाते हैं। जब गुरु के दर्शन गुरसिख कर लेता है तो वो धन्य हो जाता है। और कहते हैं कि जब गुरु के दर्शन गुरसिख को हो जाते हैं तो उसके मन से सारे वहम भुलेखे दूर हो जाते हैं, वो फिर किसी वहम भुलेखे में नहीं फंसता। वो हर समय सतगुरु को, निरंकार को ही समर्पित रहता है। गुरु के दर्शन से जीवन के कट जाते हैं पाप सभी, गुरु के दर्शन से मिट जाते दुख पीड़ा संताप सभी। कोई भागों वाला आके गुरु के दर्शन पाएगा, भाग्यहीन है जो बंदा वो निकल बगल से जाएगा। जो भाग्यशाली होगा, जिसके मन में लगन होगी, भाव होगा, वही गुरु के दर्शन पा सकता है। और जिसके मन में कोई लगन नहीं है, कहते हैं कि वो बड़ा बदकिस्मत इंसान है, वो बड़ा भाग्यहीन इंसान है। जो सत्संग हो रहा होता है सत्संग को सुन नहीं पाता। हमें तो सतगुरु ने चुन लिया, हम तो बड़े ही अपने आप को भाग्यशाली समझते हैं कि सतगुरु ने हमें चुन लिया, इतनी बड़ी भीड़ में से हमें बाहर निकाला, अपने चरणों से लगाया और इस तरह हमें आनंद ही आनंद मिल रहा है। गुरु के दर्शन सबसे निर्मल, सबसे पावन होते हैं। कहे हरदेव गुरु के दर्शन ही मन भावन होते हैं। हे सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी हमें ये लाइव वर्चुअल समागम के रूप में हमें दर्शन भी दे रहे हो, एक सप्ताह में तीन तीन बार, तो दासी तो अपने आप को बहुत ही भाग्यशाली समझेगी कि सच्चे पातशाह आप जी ने इतनी बड़ी हम पर कृपा की है, इतनी बड़ी रहमत की है। आप जी का दासी शुक्रगुजार है, लख लख बार शुक्राना करती है। सच्चे पातशाह जितना भी आप जी का शुक्राना किया जाए उतना ही कम है। आप तो बड़े ही दयालु हो, कृपालु हो। इसी तरह अपनी रहमतें हर एक के ऊपर लुटाते रहना, बरसाते रहना। जैसे गीत में भी कहा गया है, बरसा दाता सुख बरसा, आंगन आंगन सुख बरसा। सच्चे पातशाह हर एक आंगन में सुख ही सुख बर बरसे। और अब तो सतगुरु माता जी के चरण हर एक घर में पड़ रहे हैं।
हमने तो कभी सोचा भी नहीं था कि इस तरह हमें ऐसे ऐसे महापुरुषों के सतगुरु माता जी की कृपा से दर्शन हो रहे हैं, ऐसे ऐसे देशों के महात्माओं के दर्शन हो रहे हैं जिनके कभी हमने नाम भी नहीं सुने। साध संगत जी, ये सतगुरु की कृपा है। सतगुरु चाहे जो भी कर सकता है, सतगुरु चाहे हर एक बंदे तो हर एक काम करवा सकता है। गूंगे तो राग गवा सकदा है, पिंगले तो पार पर्वत पार करा सकदा है। सतगुर दी जे रहमत हो जाए, पलट जान तकदीरां भी, एक एक करके नसदियां जावण मनमतियां तदबीरां भी। पूरे गुरु दी शरण पिया जम्मां दी फाही मुक जावे, कहे अवतार गुरसिख दे सावें जम भी औंदा रुक जावे। जिसके ऊपर सतगुरु की कृपा हो जाती है, कहते हैं कि उसका तो यमराज धर्मराज कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो भी डर जाता है। ये सतगुरु को मानने वाला है, निरंकार को मानने वाला है, ये आत्मा इसकी है। साध संगत जी, इसी तरह हम जुड़े रहें जिस तरह हमें सतगुरु ने जोड़ा है। कहते हैं कि टूटा पत्ता डाल से, टूटा पत्ता डाल से ले गई पवन उड़ाए, अब, अब के बिछड़े कब मिलेंगे, दूर पड़ेंगे जाए। कहते कि जब डाल से पत्ता टूट जाता है तो दोबारा टहनी पर नहीं लगता, हवा का झोंका आता है वो कहीं भी उड़कर चला जाता है। इसी तरह जब तक हम सतगुरु के संग जुड़े हुए हैं तो हमारी कीमत है, अगर हम इससे अलग हो गए तो हमारी कोई कीमत नहीं रहेगी। इसलिए अगर हमने अपनी कीमत बनानी है तो सतगुरु के संग हम जुड़े रहें। जब हम सतगुरु के संग जुड़ेंगे तो हमें साध संगत निरंकार सब कुछ मिलेगा। सतगुरु ही निरंकार से मिलवाता है, साध संगत से मिलवाता है। ये तीनों और एक ही परम सत्ता के नाम हैं और ये तभी तीनों मिलते हैं जब हमें सतगुरु मिल जाता है। इसलिए हम सतगुरु के संग हमेशा जुड़े रहें, दर्शन करते रहें, आशीर्वाद लेते रहें। इसी तरह हम वचन अपनी झोली में डालते रहें और कर्म रूप में ढालते रहें। दासी से अगर विचार करते हुए गलतियां तो बहुत हुई होंगी, आप जी क्षमा कर देना। दासी सिमरन कराएगी, सभी मिलकर सिमरन में साथ देना जी। सबके भले के लिए सिमरन करें जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.